केपता कीचन में आप सभी का स्वाजत है आज हम बनाएं ये दहिवारा चलिए हम जानते हैं किसे बनाने के लिए किन-किन चीजों की जरुत होगी उड़ी दाल जिसे हम 500 घंटा भीगो करके रख लिए हैं दही इमली चटनी रिफाइन भुजिया उजला नमक काला नमक लाल मिर्च पाउडर जीरा पाउडर तो चलिए सबसे पले हम उड़ी दाल को पीछ लेते हैं अब हमारा दाल पिछा चुका है अब इसे हम एक बड़तन में निकाल लेंगे अब इसमें हम थोड़ा उदिला नमक मिलाएंगे और थोड़ा सा बेकिंग पाउडर थोड़ा ही मिलाएंगे ज्यादा नहीं अब इसमें अच्छी तरह मिला लेंगे हुवची तरह से हमिला लेंगे अब इसे हम दस मिनट के लिए छोड़ देंगे धकड़ के दस मिनट हो चुका है अब इसका हम धक्कन हटाएंगे और इसमें हम थोड़ा जीरा मिला देंगे ऐसे हम फिर मिक्स कर देंगे है को में एक कड़ोड़ा में हम पानी लेए तो चली हम बनाना शूड़ करते हैं तो चली सबसे पहले हम गया गर्म होने देंगे पैन गर्म हो चुखा है अब इसमें हम देल हो डालेंगे तुम तुम तो तहोड़ा भना कट के हम याज कर लेंगे कि दिल हमारा गर्म हुआ की नहीं अचलिये तेल गर्म हो चुका है हम बनाना चालू करज़ें हाथ में पानी लगाएंगे पानी के सहाइता से हम इसमें बारा डालेंगे हाँ व्कंती समया कि ये जिलहें है ये बता इप्ष ये भाला रहां बники ये लगा करिये निट लगाएंगे ये ले रहे घुज है बड़े को हम खलका ब्राउन कर लेंगे दूने तरफ से अब हमारा बड़ा दुनों तरफ से हलका ब्राउन हो चुका है अब इसे हम निकाल लेंगे अब एक टोप्या में हम पानी गर्म करेंगे थोरा सा गर्म कर लेंगे ज्यादा खुलाएंगे नहीं इसको पानी मारा गर्म हो चुका है अब गया संबंद कर देंगे और इसमें हम एक चमत दही मिलाएंगे अब दस मिनट के लिए इसे हम ढख कर छोड़ देंगे अब दस मिनट हो चुका है अब हम इसका धक्कन हटा देंगे अब वरा में से हम हाथेली के सहायता से धीर धीर हम सभी पानी को गार देंगे अब इस पर हम दही डालेंगे अब इस पर ही पजला नमक दालेंगे थुरा सा काला नमक दालेंगे इंगली चथनी डालेंगे अब जीरा पाउडर डाल देंगे थुरा साथ लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे अब हमारा देवारा बनकर तयार है अगर आपको यह रेस्पी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेंगे अब हमारे चैनल करेंगे